Hello friends, welcome to my channel जिसका नाम है health and beauty with Ayurveda. दोस्तों, आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। पेट साफ नहीं होता, ये समस्या बहुत लोगों को होती है और बहुत कम लोग ही ऐसे होते हैं जिनको पेट पूरी तरह से साफ़ होने की संतुष्टि रहती है। पेट साफ़ करने की दवाएँ इस्तेमाल करने से बहुत से लोगों को या कुछ लोगों को पेट ज़्यादा साफ़ होने लगता है और ज़्यादातर लोगों को उसकी आदत भी लग जाती है, क्योंकि वो दवाएँ बिना पाचन को दुरुस्त करे ही उनका इस्तेमाल करते हैं। तो चलिए आज आपको एक ऐसी होम रेमेडी बताता हूँ जिसके इस्तेमाल से पेट साफ़ आसानी से होने लगेगा और गैस की समस्या में भी आपको राहत मिलेगी। इसे आप लंबे समय तक इस्तेमाल कर सकते हैं और इसकी आदत भी नहीं लगती। तो इसे कैसे बनाना है, इसे आप किचन की चीज़ों से बना सकते हैं, सबके घर में ये चीज़ें उपलब्ध रहती हैं। इसके लिए दो चाय के चम्मच सौंफ का पाउडर और तीन चाय के चम्मच अजवाइन का पाउडर लेते हैं, ये सबके किचन में होता है। पाँच चाय के चम्मच यानी कि 25 ग्राम त्रिफला लेते हैं, पाउडर लेते हैं, ये भी घर में रहता है। पाँच चाय के चम्मच नींबू का रस लेते हैं और डेढ़ चम्मच काला नमक लेते हैं पिसा हुआ, ये भी सभी के घरों में होता है। ये सारी चीज़ें किचन में अवेलेबल रहती हैं और इन सब के बराबर 50 ग्राम ईसबगुल की भूसी रहते हैं। इसका भी इस्तेमाल हमने कभी ना कभी किया होता है, सबके घर में रहती है। तो इसके सबसे पहले 25 ग्राम सौंफ और अजवाइन का पाउडर और त्रिफला के पाउडर को मिक्स कर लेते हैं और उसमें जो पाँच चम्मच नींबू का रस था उसको डाल देते हैं और इसको अच्छे से मिला लेते हैं। ये थोड़ा लुगदी सा बन जाएगा। तो इसके लिए इसको थोड़ी देर ग्राइंडर में चला लें जिससे इसमें नींबू का रस थोड़ा जल्दी एब्जॉर्ब हो जाए। फिर भी ये थोड़ा लुगदी सा रहेगा। तो इसको आप दो तीन दिन धूप में सुखा लें, नहीं तो ऐसे ही छोड़ दें। जब धूप अच्छी होगी तो हो सकता है चार दो तीन दिन में सूख जाए, नहीं तो चार पाँच दिन में ये सूख जाता है और सूखने पर इस तरह का पाउडर बन जाता है। इस पाउडर का टेस्ट भी बड़ा अच्छा होता है। ये पाउडर आपका बन गया। अब हमारे पास दो चीज़ें बची रह गई थी जो हमने अभी इसमें नहीं मिलाई थी, वो थी ईसबगुल का पाउडर और काला नमक। इन दोनों चीज़ों को हम इसमें मिला लेंगे और हमारा ये पाउडर तैयार हो जाएगा। इसका टेस्ट बहुत अच्छा है। इसमें आपने देखा कोई भी स्ट्रॉन्ग दस्तावर दवा नहीं मिली है, सब किचन की चीज़ों से बना है। तो इसलिए इस दवा को आप लंबे समय तक बहुत आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपका हाजमा दुरुस्त करा करके पेट साफ़ करने में मदद करेगी। तो ये आपके लिए बहुत अच्छा है। लंबे समय तक आराम से आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। सबको हमने देख रहे हैं मिक्स कर लिया और मिक्स करने के बाद इसे किसी जार में रख लें। इसको खाना कितनी मात्रा में है, जब भी इसको आपको खाना हो तो इसको एक से दो चम्मच खाना खाने के एक घंटे बाद सुबह शाम इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लंबे समय तक इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर इसके बारे में कुछ और जानकारी चाहिए हो तो मुझसे आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, दोस्तों तक फॉरवर्ड कीजिए। Thank you.